नमस्कार बच्चों, कक्षा 10 एक्सरसाइज 8.1 का दूसरा प्रश्न हम करने जा रहे हैं। आकृति में हमें एक समकोण त्रिभुज दिया गया है पी क्यू आर जो कि क्यू पर समकोण बना रहा है। और पी क्यू हमें दी गई है 12 सेंटीमीटर और पी आर दी गई है 13 सेंटीमीटर। तो बच्चों, ऐसे प्रश्नों में सबसे पहला काम जो हमें करना है, वह है एक समकोण त्रिभुज है, दो साइडें दी हुई है, तीसरी साइड हमें निकालनी है। कैसे निकालनी है? पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार निकालनी है। तो हम लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार। आशा करता हूं कि अभी तक आपको पाइथागोरस प्रमेय बहुत अच्छे से समझ आ गई होगी। पाइथागोरस प्रमेय होती है एक समकोण त्रिभुज में हाइपोटेन्यूज स्क्वायर बराबर होता है base square plus perpendicular square के। तो हाइपोटेन्यूज है देखिए तेरह, यानी तेरह सेंटीमीटर का होल स्क्वायर बराबर है बेस स्क्वायर। बेस कितना है? क्यू आर, हमें नहीं पता इसकी लंबाई, प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर जो कि है, ये देखिए परपेंडिकुलर ये है 12 सेंटीमीटर, तो 12 सेंटीमीटर का होल स्क्वायर के बराबर। तो देखिए 13 का स्क्वायर होता है एक सौ उनहत्तर सेंटीमीटर का स्क्वायर हो गया सेंटीमीटर स्क्वायर बराबर क्यू आर स्क्वायर को हम ऐसे लिख देते हैं, प्लस 12 का स्क्वायर होता है 144 और सेंटीमीटर का स्क्वायर हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। यहां से एक सौ उनहत्तर माइनस एक सौ चौवालीस इसके साथ प्लस हो रहा है, बराबर से उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा। यह होगा क्यू आर स्क्वायर के बराबर। एक सौ उनहत्तर में से जब 144 माइनस करेंगे तो हमें प्राप्त होगा 25 सेंटीमीटर स्क्वायर। यह बराबर है क्यू आर के स्क्वायर के बराबर। और हमें पता है 25 किसका स्क्वायर होता है, 5 सेंटीमीटर का होल स्क्वायर बराबर होगा क्यू आर का होल स्क्वायर के। स्क्वायर से स्क्वायर कट जाएगा, क्यू आर हमें प्राप्त हो गया 5 सेंटीमीटर। तो ये जो क्यू आर बेस है ये हमें मिल गया है 5 सेंटीमीटर। अब हमें प्रश्न के अनुसार जो मान ज्ञात करना है वह है tan P minus cot R, tan P minus cot R का। अब बच्चों ध्यान से देखिएगा इसको हम कैसे करेंगे। देखिए tan P, P के लिए आधार के साथ P होना चाहिए, वो यहां है नहीं, तो हम क्या करते हैं बच्चों, हम इस आकृति को एक बार पुनः बनाते हैं और उसमें हम क्या करेंगे, समकोण की जगह तो समकोण ही रहेगी, ये जो P ऊपर था अब इसे हम नीचे ले जाएंगे। कहने का मतलब है कि इसको हमने ऐसे घुमा दिया, ऐसे घुमाने से P नीचे आ गया। ठीक है बच्चों, यही चीज मैं आज दोबारा बना के आपको दिखा रहा हूं कि P नीचे आ गया, अब R ऊपर चला गया। अब प्रश्न के अनुसार PQ दिया था 12, अब यह पहले ऊपर था, अब यह नीचे बेस बन गया।
पी आर था तेरह सेंटीमीटर, आर पी तेरह सेंटीमीटर ही रहेगा, और जो क्यू आर था पाँच सेंटीमीटर, अब वो है ऐसे बन गया है पाँच सेंटीमीटर। हमने कुछ नहीं किया बच्चों इसमें और इसमें, हमने सिर्फ इस आकृति को इस प्रकार से देखा है बस। आर क्यू आर ये पाँच सेंटीमीटर, ये बारह सेंटीमीटर और ये तेरह सेंटीमीटर, इसी को हमने ऐसे लिखा है। ठीक है बच्चों, अब टेन पी आधार के साथ पी यहां है, इसका मतलब ये वाली आकृति देखेंगे, टेन पी, टेन पी होता है परपेंडिकुलर बटा बेस। ठीक है बच्चों, तो परपेंडिकुलर कितना है देखिए पांच बटा बेस कितना है बारह, तो ये आ गया पांच सेंटीमीटर बटा बारह सेंटीमीटर माइनस कॉट, कॉट होता है टेन का उल्टा यानी बेस अपॉन परपेंडिकुलर, लेकिन इस त्रिभुज में नहीं बचे, कॉट are का मतलब है जहां आर आधार के साथ होगा नीचे, यानी ये वाला त्रिभुज। ठीक है बेटा, यहां आर है ना आधार के साथ, इसलिए ये वाला त्रिभुज। कॉट मतलब बेस अपॉन परपेंडिकुलर, तो बेस है देखिए पांच सेंटीमीटर बटा आर, सॉरी पी परपेंडिकुलर है ये, और ये है बारह सेंटीमीटर। तो सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कट गया तो ये आ गया पांच बटा बारह माइनस सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कट गया तो ये भी आ गया पांच बटा बारह। तो बच्चों पांच बटा बारह में से जब पांच बटा बारह माइनस कर देंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा, शून्य। क्या प्राप्त होगा, शून्य प्राप्त होगा। तो इस प्रकार से हमें प्रश्न में पूछा गया था tan P minus cot R का मान ज्ञात कीजिए, तो tan P minus cot R है शून्य, तो हम यहां लिख देते हैं tan P minus cot R यह बराबर है शून्य के। तो देखा आपने, इस वीडियो के माध्यम से हमने इस प्रश्न को हल किया है। आशा करता हूं कि आपको हमारा यह प्रयास अवश्य ही अच्छा लगा होगा, समझ आया होगा। और यदि आप इसी प्रकार से इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्नों को देखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वहां पर अन्य प्रश्नों के हल देख सकते हैं। धन्यवाद बच्चों।